Hello students, आज हम पढ़ेंगे Image Formation in Concave Mirror Concave Mirror में जो images बनती हैं, वो किस तरह की होती हैं? तो first है, जब object रखा हुआ हो बहुत infinity पर, बहुत दूर रखा हुआ हो object तो किस तरह की image बनेगी और कहां बनेगी? तो आप देखें कोई दूर object पड़ा हुआ है, तो उससे जो parallel raise आती है, यह principal access है और यहां पर parallel raise आती है, आपको लोग बताया था मैंने कि जब parallel raise आती है तो वो focus से होके गुजरती है, यह parallel है, तो यह फोकस से होके जा रही है यह parallel है, यह focus से होके जा रही है, तो image कहां फोर्म होगी? जब दोनो raise, जो reflected raise जहां मिलती है, वहां image फोर्म होती है तो यहां पर यह मिल रही है, इस f point पे, तो image कहां बनेगी? focus बनेगी. फर्स्ट समझ में आगया होगा आपको, कि जो भी object infinity पे होता है, उसकी image बनेगी, focus पे क्योंकि यह concave mirror में है, और क्योंकि इसकी images आगे बढ़ रही है, तो यह real होगी और inverted होगी second है, कि जब उस object को हमने उठा करके, c, यह focus point है, यह c है curvature और यह है, यहां पर हमने इस object को रख दिया, infinity से लाकर के थोड़ा पास कर दिया तो यह थोड़ा, अब इसको हम क्या बोलेंगे beyond c, यानि कि c के पीछे रखा हो object, इस object से एक parallel ray निकल रही है, यह parallel ray कहां से होके निकलेगी, वापस reflect कहां से होगी, focus से, यहां से जो ray निकलेगी, focus से होके आ रही है, तो आपको rule बताया था कि जब focus से होके कोई ray आती है, त यह दूसरी वाली रहे, और यह तीसरी वाली तीनों कहां मिल रही है, इस i point पर मिल रही है, यह i image बन रही है, और मैंने image का इस तरह से arrow कैसे बनाए, उल्टा बनाए, उल्टा मतलब inverted बनता है, तो जब भी कोई object c के पीछे होता है, यानि कि infinity और c के बीच में होता है, तो image हमेशा कहां बनेगी, c और f के बीच में बनेगी, object beyond c, यानि c से थोड़ा दूर है, तो image कहां बनेगी, c और f के बीच में बनेगी, next है third point, जिसमें c पर हमने रख दिया, अब हमने object उठा करके और c के उपर रख दिया, यहां से object से एक रह आ रही है, parallel, focus से होके जा रही है यह focus से होके टकरा, यहां पर टकरा रही है, तो parallel होके जा रही है, तो अब कहां मिल रही है, image यहां पर आ करके मिल रही है, दोरों reflector रही है, इधर मिल रही है, तो image कहां बनेगी, इस जगे पर image बनेगी, अब आप देखेंगे कि जो भी object हम c पर रखते हैं, यहां पर c पर रखते हैं तो उस image का बनना भी कहा होता है C पर ही होता है यह आपको caution पूछलता है कि जब object C पर पड़ा है तो image कहां बनेगी तो बताएंगे आपके C पर ही बनेगी next point है जिसमें object को रखा गया है C और F के बीच में तो C से यह इसकी raise आई टकरा करके के हैंस निकली F से होकरे गई तो टकरा करके यहांस से होके parallel निकली तो कहां मिल रही है यह इस point पे मिल रही है यानि कि जब भी हम object को C और F के बीच में रखते है औगी image कहां चली जाती है C के पीषे जा जाती आप कि जितना हम ऑबजेक को किसका करके और इसके पास में लाते जा रहे हैं मिरर के पास में लाते जा रहे हैं ऑबजेक की इमेज कहा बनती जा रही है उस मिरर से दूर होती जा रही है अब आप देखेंगे यह वाला जिसमें हमने ऑबजेक को फॉकस पे रख दिया है फॉक बहुत दूर जाकर के, फॉर्म होगी, और वो हम को बहुत अ्लार्ज दिखाई देगी, जैसे ही हम उस इमेश को बिल्कुल पास मे लेकर आ जाते हैं, तो इमेश क्या होती है, उस मीरर के जस्ट पीछे की तरफ बनती है, आप देख रहे हैं इमेज यहां mirror के पीछे बनेगी तो ऐसी condition जिसमें कि हम बिल्कुल object को focus और पॉल के बीच में ले आते हैं बिल्कुल चिपका देते हैं mirror के पास में बिल्कुल करीब ले आते हैं तो image हमेशा कहां बनेगी पीछे की तरफ बनेगी यह बिल्कुल इसका opposite हो जाता है तो यहां पर बनेगी तो image कैसी होगी सीधी होगी और अब यह सीधी हो गए यानि की बिल्कुल कैसी हो जाएगी erect हो जाएगी and erect है अगर और mirror के पीछे बन रही है तो क्या कैलाएगी virtual image कैलाएगी तो अब ध्यान रखिए कि जितना हम object को mirror के पास लाते जाते है इमेज उस mirror से बहुत दूर बनती जाती है और बिल्कुल पास जब ले आते हैं तो image उस mirror के पीछे की तरफ बनती है यह छे डाइग्राम रे डाइग्राम आपको copy के अंदर बनाने है थैंक यू